सो हे गाइस, आप लोग देख रहे हैं unpaidengineer एंड गाइस आज मेरे पास बहुत सारी स्टोरीज तो नहीं है but I got something interesting today. तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं paras official के बारे में। तो गाइस ये एक यूट्यूब चैनल है जो आजकल काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में आ रहा है। तो चलिए जान लेते हैं आखिर ऐसा हो क्यों रहा है। तो गाइस एज you know कि india के अंदर pubg दोबारा से लॉन्च होने वाला है, लेकिन एक अलग नेम से, BGMI Battlegrounds mobile India. So अब क्या हुआ कि paras official ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो अपलोड करी जिसमें वो बात करते हैं उन लोगों के बारे में जो लोग pubg मोबाइल को फिर से बैन कराने की मांग कर रहे हैं। तो उन्हीं में से एक है अरुणाचल प्रदेश के एमएलए ninong ering. Ninong ering ने रिसेंटली एक लेटर लिखा था पीएमओ को जिसमें वो pubg बैन करने की मांग करते हैं। साथ में उन्होंने ट्वीट भी किया था। तो इसी चीज़ के ऊपर रिएक्ट करते हुए paras official ने वीडियो बनाई थी एंड वो अपनी वीडियो में कुछ ज़्यादा ही बोल जाते हैं, जिसके बाद में उन्हें काफ़ी ज़्यादा हेट मिलने लगता है। फिलहाल उन्होंने अपनी वीडियो में से वो पार्ट ट्रिम कर दिया है, बट चलिए देख लेते हैं आखिर उन्होंने ऐसा क्या कहा।
तो चलते हैं ट्वीट पे। एक महाशय एमएलए साहब हैं ये हमारे, और ये कहाँ के एमएलए हैं पढ़ लेते हैं पहले हम। अ, अरुणाचल प्रदेश, ओके। एक तो पहले इनकी फ़ोटो देखो आप, मैं इनकी फ़ोटो दिखाता हूँ आपको। ये आपको india के लग रहे हैं? सही सही बताना कमेंट करके, मेरी वीडियो जितने भी बंदे देख रहे हैं आप मेरे को बताना, ये मुझे, मुझे तो नहीं लग रहा कि भाई ये india के हैं। बाकी उसके बाद इनकी बैनर वाली फ़ोटो भी देख लेते हैं हम, इसमें भी मुझे एक भी इंडियन नहीं लग रहा। अब शायद अरुणाचल प्रदेश के बंदे ही ऐसे दिखते हों, मुझे नहीं पता, मैं कभी मिला नहीं उनसे। बाकी उसके बाद चलो ये भी देख लिया हमने। और इनका नाम पढ़ो भाई, मुझे तो ये इंडियन नेम लग ही नहीं रहा, ये नाम मुझे पढ़ने में भी नहीं आ रहा, मैं पढ़ना भी नहीं चाहता। और उसके बाद हम अरुणाचल प्रदेश को मैप में सर्च करते हैं, ये हमारा india है, ठीक है, बहुत बड़ा india है हमारा, जैसा कि आप सभी को पता ही है। और यहाँ पर मुझे अरुणाचल प्रदेश दिख क्यों नहीं रहा है भाई, कहाँ गया, किधर को गया? अरे यार ये तो चाइना की साइड में है। ओ हो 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 हो, ये रहा कोने में अरुणाचल प्रदेश। इसके ऊपर भी चाइनीज सिटीज हैं, साइड में भी चाइनीज, मतलब ये चाइना वालों का ही है एक तरह से, उन्हीं के साथ ही है, हल्का फुल्का टच होता है।
और सिर्फ यही नहीं, यहाँ तक कि अरुणाचल प्रदेश के जो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं उन्होंने भी paras official के ऊपर रिएक्शन देते हुए वीडियोस बनाए। तो बेसिकली उन सभी यूट्यूबर्स का यही कहना था कि जो है अ, अरुणाचल प्रदेश भी india का हिस्सा है एंड india के अंदर बहुत सारे लोग रहते हैं एंड बहुत सारे कल्चर्स को फॉलो करते हैं, तो आप ऐसे कैसे किसी को भी डिफाइन कर सकते हैं कि ये एक इंडियन है या ये इंडियन नहीं है। सो अभी एक लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि paras official के ऊपर अरुणाचल प्रदेश के अंदर एफआईआर भी लॉन्च कर दी गई है, जिसके बाद में वो अपनी एक न्यू वीडियो में माफ़ी मांगते हुए भी नजर आए। तो चलिए देखते हैं उन्होंने क्या कहा।
मैं मानता हूँ मेरी गलती है, अब इससे ज़्यादा मैं क्या करूँ, फांसी लगा लूँ अपने आप को?
आप ही बताओ। तो कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने एक पॉइंट पे आके कुछ गलत बोल दिया था, जिसके लिए मैं काफ़ी शर्मिंदा हूँ और उस वीडियो से मैंने वो सारे पार्ट को डिलीट कर दिया है। एंड मैंने वीडियो के कमेंट में भी पिन कर दिया था अपना कमेंट कि मैंने गलती की है और मैं आगे से ध्यान रखूँगा इस चीज़ के लिए।
ऑल्सो आज सुबह paras को उनके घर से कुछ लोग उठा कर ले गए, बट उनका ये नहीं पता है कि वो कौन लोग थे। एंड इसके बाद में paras की मम्मी उनके यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो भी अपलोड करती हैं जिसमें वो सारे इंसिडेंट के बारे में बताती हैं। ऑल्सो वो साथ में हाथ जोड़कर सबसे माफ़ी भी मांगती हैं। तो चलिए देखते हैं वो क्या कहीं।
अभी थोड़ी देर पहले, अभी दो मिनट हो रहा है, कुछ लोग घर पे आए थे और paras को उठा के ले गए हैं ये बोल के कि हम चौकी से आए हैं, मुझे वहाँ से पुलिस ने भेजा हुआ है। मुझे नहीं पता कि वो लोग कहाँ मेरे बच्चे को लेके गए। मेरा एक ही बेटा है, मेरे इस दुनिया में उसके अलावा कोई भी नहीं है, ना उसका पापा है ना और कोई सहारा है मेरा। मेरे लिए वही है, उसके लिए मैं हूँ। बस मैं आप सबसे यही विनती करना चाहती हूँ कि मेरा बेटा से जो भी गलती हुआ है उसे माफ़ कर दीजिए। आगे से ऐसा गलती कभी नहीं होगा। जो भी वीडियो डालेगा सोच समझ के डालेगा। बच्चा है वो, ना समझ है, उनसे गलती हो गया है। मैं बार बार यही कह रही हूँ कि मेरे बेटे को माफ़ कर।
सो, अभी तक सिर्फ इतनी ही अपडेट्स है इसके रिगार्डिंग। अगर इसके रिगार्डिंग कोई और अपडेट्स आते हैं then I will let you know. So जैसे कि मैंने पूरी सिचुएशन आपको डिफाइन कर दी है, तो आपकी क्या राय है इस बारे में आप भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए बस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना। एंड गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।